हेलो दोस्तों, तो कल ही रात को Gujarat Board के तरफ से एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम अपडेट आया है, तो मैंने सोचा आपके साथ ज़रूर शेयर करूं। और फ्रेंड्स, ये अपडेट आपके लिए जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अभी स्क्रीन पे आपको पांच क्वेश्चंस दिख रहे हैं, इन पांचों क्वेश्चन का आंसर हमें उस सर्कुलर में मिल गया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने 30% syllabus का। तो गुजरात गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा बातचीत की इसके बारे में एजुकेशन मिनिस्टर से, सभी से, कि क्या सच में 30% syllabus कम करना चाहिए या नहीं। और एट लास्ट लेट ही सही लेकिन 30% syllabus cut हो गया है। सीबीएसई वालों ने तो कब का ही कट कर दिया था, लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने लास्ट थोड़ा लेट हो गया लेकिन कर दिया। तो स्टैंडर्ड टेंथ का Board exam हो या ट्वेल्थ का Board exam हो, 30% syllabus cut हो चुका है। अब हमें सिर्फ पढ़ना है 70% syllabus. उसी syllabus में से क्वेश्चंस आएंगे, उसके बाहर से कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। सेकंड क्वेश्चन आता है दोस्तों, व्हाट कट व्हाट नॉट, यानी कि क्या कट हुआ है क्या नहीं हुआ है। अब syllabus तो कट हो गया है, लेकिन क्वेश्चन आता है कि क्या कट हुआ है क्या कट नहीं हुआ है। तो उन लोगों ने डिसाइड तो कर लिया है कि क्या कट करना है क्या नहीं करना है, उनके पास सब कुछ रेडी है, लेकिन अभी तक कोई सर्कुलर इशू नहीं किया गया है। नेक्स्ट अब वही सर्कुलर आने वाला है कि क्या कट किया गया है, यानी कि बच्चों को क्या नहीं पढ़ना है। तो इसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। थर्ड क्वेश्चन आता है ब्लूप्रिंट का। तो ऑब्वियस बात है कि ब्लूप्रिंट बदलेगा ही बदलेगा, क्योंकि अब 30% syllabus कम हो गया है। तो ऐसा हो सकता है कि जो चैप्टर का वेटेज ज़्यादा था उसमें से टॉपिक डिलीट हो गए हैं, तो उस चैप्टर का वेटेज ऑब्वियसली कम हो जाएगा। तो ब्लूप्रिंट भी अब बदल गया है, पहले वाला ब्लूप्रिंट नहीं रहा है। फोर्थ क्वेश्चन आता है स्कूल कब खुलेगी, when the school will reopen. ये अब तक सस्पेंस ही है, इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते कि स्कूल कब खुलेगा। बस हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि क्या पता दिवाली के बाद कुछ सोचे गवर्नमेंट स्कूल खोलने की। कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो बहुत कम चांस ही है स्कूल खुलने का इस साल। तो अब आ गया है लास्ट और फिफ्थ क्वेश्चन ये कि आखिर एग्ज़ाम होएगा कब, होगा कब एग्ज़ाम। इसका आंसर भी उस सर्कुलर में साफ-साफ दे दिया गया है कि एग्ज़ाम अब मार्च में नहीं होगी। पहले मार्च में होती थी हर साल, लेकिन इस बार मार्च में नहीं होगी। यहाँ तक कि एक बार ये कहा गया था कि मार्च लास्ट में होगी, नहीं तो अप्रैल के शुरू में होगी, पर ये भी नहीं होगा। अब सीधा एग्ज़ाम होगा मई में। हाँ, May मंथ में अब एग्ज़ाम होने वाला है, Board exam टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का। syllabus cut हुआ है वो अभी तो गवर्नमेंट के पास ही है, लेकिन वो लोग जल्द ही इसे भी शेयर करेंगे सर्कुलर के थ्रू, तब हम आपके लिए एक और वीडियो लेके आ जाएंगे। एट लास्ट यही कहना है कि thanks for watching, आप लास्ट तक आपने वीडियो को देखा, thank you very much. और अगर घूमते फिरते आ गए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना, प्लेलिस्ट चेक कर लो, बहुत अच्छे अच्छे प्लेलिस्ट हैं, Motivation, study tips, GK video, spoken English, English grammar और एक स्पेशल प्लेलिस्ट है Wise people sayings, देखोगे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अभी तो हम लोग फ़िलहाल सिर्फ ट्वेल्थ कॉमर्स इंग्लिश मीडियम के लिए वीडियोस बनाते हैं। अगर आप ट्वेल्थ कॉमर्स में हो तो बहुत अच्छी बात है फिर तो, लेकिन और क्लास में हो तो फ्यूचर में हम उस पर भी वीडियोस बनाने वाले हैं। Bye bye friends, thank you so much.